दोस्तों digilocker में हम अपना account kaise banaye 2024 में, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आपको पता है गवर्नमेंट भी ने digilocker को इशूड कर दिया है कि यदि आप कहीं जाते हैं तो इसमें अपना डॉक्यूमेंट अगर दिखाते हैं तो कुछ डॉक्यूमेंट वैलिड माने जाते हैं। तो आइए इस वीडियो में दोस्तों आपसे हम बात करेंगे कि digilocker पर हम अकाउंट अपना कैसे क्रिएट करें, क्या प्रोसेस है, सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी शानदार होगी, पूरी वीडियो देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों मैं लाइव स्क्रीन पे हूँ, आइए बताते हैं digilocker पे हम अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे, कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए हम गूगल प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और यहाँ से हम digilocker लिख के सर्च करेंगे और इस ऐप को हमें डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ। आपको बता दें national e governance division government of India, यानी यहाँ पे गवर्नमेंटेड एक तरह से ऐप है और इसको हम एकदम सिक्योरली से यूज कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करेंगे और जैसे ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा ऑप्शन हमारे सामने आएगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं। लोडिंग करेगा तो जिस भाषा में आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं उस भाषा पर ना ऐसे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ से कंटिन्यू इन इंग्लिश पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे मैं इंग्लिश में बढ़ना चाह रहा हूँ तो इंग्लिश पे क्लिक करके कंटिन्यू इन इंग्लिश पे क्लिक कर दिया। देखिए सारा कुछ डिटेल समझा रहे हैं कि ये सारा कुछ सिक्योर है और इजी से एक्सेस भी कर सकते हैं। तो ऐसे स्लाइड करके और यहाँ पर आ जाइएगा। लेटेस्ट गो वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन देखने को मिलेगा कि यहाँ पे दो सौ तिरालीस दशमलव छः मिलियन यूजर इनके हैं जो रजिस्टर्ड हैं। Five point six billion issue document, ऐसे लोग हैं जो डॉक्यूमेंट इस पर अपना रखते हैं। आधार पैन सारा कुछ आप रख सकते हैं इस तरह से, ठीक ना। आइए मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, एक साइन इन का, एक क्रिएट अकाउंट का। तो आपको अकाउंट बनाना है तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। तो हम क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देते हैं। जैसे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ से हमें अपना कुछ डिटेल भरना होगा, जैसे कि अपना पूरा नाम जो आधार कार्ड पे है इस लाइन में डालना है, डेट ऑफ बर्थ इसमें डालना है, जो भी डेट ऑफ बर्थ रहे यहाँ पहले वाले में तारीख डालना है, दूसरे वाले में महीना डालना है कौन सा महीना है, तीसरे वाले में साल लेना है कौन से साल में आपका जन्म हुआ है, ठीक ना। मेल है कि फीमेल है आप यहाँ से चूज कर लीजिएगा और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, कोई भी मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डाल देना है और यहाँ पे छः अंकों का सिक्योरिटी पिन बनाना जो गणित के होंगे, मतलब गणित के छः अंक आपको लेने हैं। यह पिन आपको याद भी रहना चाहिए, जैसे एटीएम का पिन याद रखते हैं ना, वैसे ये छः अंक वाला भी पिन आपको याद रखना होगा। यह पूरा डिटेल भरने के बाद आपको सबमिट करना है। आई मैं भी भरता हूँ सारा कुछ डिटेल, फिर आगे मैं बढ़ता हूँ।
दोस्तों आधार संख्या बारह अंकों की होती है, बारह अंक आपके आधार कार्ड पे लिखा गया होगा गणित में, वही अंक यहाँ पे डाल देना है। आइए मैं भी भरता हूँ, फिर आगे की तरफ चलता हूँ। आधार नंबर हमने भी भर दिया। भरने के बाद अब नेक्स्ट वाली बटन को क्लिक कर देंगे और यहाँ से सेव कर लेंगे और हमारे सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, इंटर ओटीपी। अब इस बार जो हमारे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उस वाले नंबर पे ओटीपी जाएगा, जैसा कि आधार का आखिरी का अंक भी यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक ना। एक बार दिखा दें आपको, देखिए यहाँ पे ये आधार कार्ड के आखिरी का नंबर है आपका, जो नंबर मतलब लिंक है आपके आधार से जो मोबाइल नंबर, इसी पे ओटीपी जाएगा। तो ओटीपी चला जाएगा, आप इसे यहाँ पे भर दीजिएगा। ओटीपी जब आ जाएगा तो मेरा आ गया, मैंने यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर दिया, भर दिया और अब यहाँ से हम सबमिट कर देंगे, सेव कर लेंगे और आपके सामने ऐसा पेज अब आ जाएगा। इसे अलाउ कर लेना है जो परमिशन वगैरह मांगे। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं अब यहाँ से आप अपना Aadhaar card, PAN card, Covid का सर्टिफिकेट वगैरह सारा कुछ यहाँ पे आप अट, मतलब अटैच कर सकते हैं। आपका अकाउंट अब बन गया है। तो दोस्तों इस ऐप के बारे में और भी कुछ आपको जानकारी लेना होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। वैसे ये वाली वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए मेरे प्यारे मित्रों आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।